हो कर यू मायूस न साम की तरह ढलते रहे हो कर यू न मायूस साम की तरह ढलते रहे जिंद्गी एक भोर है जिंद्गी एक भोर है पूरच की तरह निकलते रहे साथियो आप यदि मायूस है उदास है तो अपने जीवन को गती दीजिए क्योंकि मायूस रहने से उदास रहने से आपके जीवन की जो गतिसील दिसा है वो आपके जीवन में उर्जा प्रदान नहीं करेगी और यदि आप अपने भीतर एक सकरात्मक भाव को जागरित करें तो अवस से ही आप भी सूरज की भाती चमकेंगे और आपके जीवन में हर एक दिन भोर होगा और उस भोर में आप नवीन उपलव्यों को प्राप्त करेंगे और जैसे जैसे साथियों आप अपने सकरात्मक भाव से अपने लक्ष के प्राप्ती के लिए कारे करेंगे वैसे वैसे आप सफलता के करीब जाएंगे साथ कोई विकल्प नहीं है कि हम अपने लक्ष प्राप्ती में जब अनेक समस्याय देखते हैं तो हम यूँ हाथ पे हाथ धर कर बैठना विकल्प नहीं है बलकि हमें कारी करना होगा अपने लक्ष की प्राप्ति के लिए ऐसे ही नहीं कहा जाता है कि यूँ होकर उदास न बैठ जाओ और साम के तरह न ढढ़ो बलकि जिनकी तो एक भोर है और तुम्हें सूरज के बाती उगना भी तो है तो साथियो आप ही के भीतर वो तमाम उर्जा है बसरते आप अवसे ही पुन्रा विलोकन करें और आज का जो दिन है वह दिन आप सभी के लिए बिहत खास है जैसे ही आप इस वीडियो को संपन्न करेंगे वैसे ही आप एक अपनी भीतर सफत लेंगे कि आज मेरी जीवन में एक नई सुरवात होगी और निश्चित रूप से मैं अपने लक्ष के प्राप्ति के लिए कारी करूँगा ही करूँगा साथियो जिस दिन आप यह प्रक्रिया अपने जीवन में प्रति दिन अपना लिए ऐसा कोई दिन नहीं होगा कि वो आपके लिए प्रति में सिद्ध न हो साथियो कहा जाता है कि यदि आप किसी चीज को सिद्ध से चाहे साथियों कहा जाता है कि यदि कोई चीज आप सिद्ध से चाहे तो ब्रहमांड भी साजिस करने लगता है कि कैसे आपको वह चीज दिला दे तो साथियों आप पल प्रती पल हर दिन आप अपने लक्ष के प्रती कम से कम पाच मिनट जरूर यहां कहे कि मैं अवस्ते ही अपने लक्ष को प्राप्त करोंगा ही करोंगा और उस पाच मिनट में आप अपने लक्ष के लिए एक छोटा सा रूप रेखा जरूर बनाएगे इससे क्या होगा साथियों कि आपकी रूप रेखा आपके सब कौनसेस माइंड में चला जाएगा और जैसे ही सब कौनसेस माइंड में जाएगा वैसे ही आप नित्ते अपने लक्ष के करीब पहुचिना आरंब करेंगे अब आप सोचेंगे वो कैसे इसलिए साथियों कि आप अपने आप अपने लक्ष प्राप्ति के लिए कारे करने लगेंगे तो साथियों आप सभी से आसा है कि आप अवस से ही वह भोर हैं जिस भोर में प्रतित दिन एक सकरातमक भरपूर उड़ जागे साथ सूर्य चमकता है तो साथियों इसी आसा संदेश के साथ मैं सीमा गुपता आज आप सभी से विदा लेती हूँ कि आप अवस से ही अपने चीवण में सकरातमक भाव को प्रिवेश लाने के साथ आप अपने लक्ष की रूपने खाज बनाएंगे और आज का यह दिवस आप सभी के लिए बहुत बहुत उर्जवान साबित हो स्वास्त वर्दक हो और जल से जल्द आप अपने लक्ष की करीब हो लक्ष प्राप्त करें इसी आसा के साथ मैं सीमा गुपता आज आप सभी से विदा लेती हूँ नमस्कार